यह है गाइस 2023 की all new TVS Jupiter 125 OBD2 BS7 E20 version. आज मैं इसका फुल्ली डिटेल में रिव्यू करने वाला हूँ। ओवरऑल आज हम देखेंगे इसके अंदर हमें क्या क्या न्यू Features देखने को मिलते हैं, Price, Mialege, Top Speed, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में देने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले special thanks to Shelar TVS। अगर दोस्तों आपको टीवीएस का कोई भी प्रोडक्ट देखना होगा तो Showroom की सारी कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। सो मैं स्टार्ट दिस रिव्यू. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस स्कूटर के फ्रंट लुक से। तो फ्रंट से कुछ इस टाइप का इसका आपको लुक देखने को मिलता है। तो ये जो इसका व्हाइट कलर है। बाकी सामने यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिशिंग देखने को मिलती है। साइड में आपको क्रोम फिनिशिंग का यूज़ किया गया है। बाकी कुछ इस टाइप का इसका वाइजर है। साइड में आपको व्हाइट कलर देखने को मिलता है। हेडलैम्प की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको इसका एलईडी हेडलैम्प सेटअप देखने को मिलता है। यहाँ पर में इसका ऊपर में जो है लो बीम देखने को मिलता है और नीचे में जो है इसका हमें हाई बीम देखने को मिलता है। बाकी हेडलाइट सेटअप जो यहाँ पर हमें फुल्ली एलईडी रहने वाला है। नीचे यहाँ पर आपको टीवीएस का लोगो देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर हमारे लगने वाले हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट। साइड में यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल देखने को मिलते हैं, जो कि साइड में आपको देखने को मिलने वाला है। इंडिकेटर की बात की जाए तो यहाँ पर आपको इसके हेलोजन इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। एक बार आप इसका लुक देख लो तो फुल्ली ये जो है हेलोजन इंडिकेटर रहने वाले। बाकी अभी हम आते हैं इसके फ्रंट साइड के लुक की तरफ। तो नीचे जो है दोस्तों थोड़ा बहुत क्रोम का यूज़ किया गया है। यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर हमें पूरा का पूरा जो है साइड में क्रोम का यूज़ किया गया है। तो फ्रंट साइड से इसका लुक जो है दोस्तों कुछ इस टाइप का रहने वाला है। इसके साइड लुक की अगर हम बात करें तो साइड में यहाँ पर आपको टी वी एस इंटी लोगो का जो स्टिकर देखने को मिलता है, जो कि इसके अंदर T V S इंटी लोगो टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। आगे की मडगार्ड की बात करें तो कुछ इस टाइप का इसका मडगार्ड है, जो कि व्हाइट टाइप में आता है। मडगार्ड जो यहाँ पर आपको मेटल क्वालिटी के साथ देखने को मिलता है। अभी हम बात करते हैं इसके फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। सस्पेंशन के साइड में आपको कुछ इस टाइप के रिफ्लेक्टर्स देखने को मिलते हैं। बाकी अभी हम बात करते हैं टायर के बारे में तो फ्रंट में यहाँ पर आपको 19 बाई 19 12 का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है, जो कि 12 इंच अलॉय व्हील सेटअप के साथ आता है। तो यहाँ पर आपको fully diamond cut alloy wheel setup देखने को मिलता है। बाकी ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो फ्रंट में यहाँ पर आपको 220 mm का डिस्क सेटअप देखने को मिलता है। बाकी इसके कैलिपर्स आप देख लो। साइड लुक की अगर हम बात करें तो कुछ इस टाइप का इसका साइड लुक है। अभी हम आते हैं इसके हैंडल्स की तरफ। बाकी कुछ इस टाइप का दोस्तों इसका लुक है। की की बात की जाए तो एक बार आप इसकी की देख लो। की के ऊपर टीवीएस का लोगो देखने को मिलता है, तो कुछ इस टाइप की इसकी की है, यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। बाकी अभी हम बात करते हैं इसके स्विचेस के बारे में तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का इसका जो है ब्रेक देखने को मिलता है। बाकी पासिंग की लाइट देखने को मिलती है, जो कि लो बीम हाई बीम। नीचे यहाँ पर आपको इंडिकेटर स्विच देखने को मिलता है।
बाकी हॉर्न स्विच देखने को मिलता है। बीच में यहाँ पर आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल, बाकी यहाँ पर थोड़ा बहुत क्रोम का यूज़ किया है। यहाँ पे हमें इंटेलिगो टेक्नोलॉजी का बटन देखने को मिलता है और नीचे यहाँ पर आपको सेल्फ स्टार्ट देखने को मिलता है, जो कि साइलेंट स्टार्ट रहने वाला है। अभी हम बात करते हैं इसके मीटर कंसोल के बारे में। तो दोस्तों कुछ इस टाइप से ये जो है ऑन होने वाला है। बाकी फिर से एक बार मैं इसको ऑन करता हूँ तो कुछ इस टाइप से ये जो है ऑन होने वाला है। अभी हम बात करते हैं इसके इन्फॉर्मेशन के बारे में। यहाँ पर आपको इसका स्पीडोमीटर देखने को मिलता है। बाकी बीच में यहाँ पर आपको टीवीएस का लोगो, यहाँ पर आपको इंजन चेक लाइट, नीचे यहाँ पर आपको फ्यूल गेज की लाइट, साइड में इको एंड पावर मोड के इंडिकेटर की लाइट देखने को मिलती है। अभी हम बात करते हैं इसके बीच में यहाँ पर आपको सेटअप के बटन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर हमें इसकी छोटी सी एम I D देखने को मिलती है। फीचर की बात की जाए तो इसके अंदर आपको trip A, digital clock, kilometre की रीडिंग, साइड में यहाँ पर आपको फ्यूल गेज देखने को मिलता है। इसके फीचर की बात की जाए तो जैसे ही यहाँ पर मैं मोड के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आप देख लो ट्रिप भी हो चुका है। I F E यानी इनिशियल फ्यूल इकोनॉमी, ओडोमीटर। बाकी इसके अंदर आपको डी टी ई यानी डिस्टेंस टू एम्प्टी फीचर देखने को मिलता है and real time mileage indicator भी देखने को मिलता है। तो इतने सारे दोस्तों यहाँ पर आपको इसके फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो अभी हम बात करते हैं इसके नीचे के साइड के लुक के बारे में। यहाँ पर मैं इसका जो है फ्यूल लॉक देखने को मिलता है, यहाँ से आप इसका फ्यूल जो है फ्यूल अप कर सकते हैं। बाकी T V S and in twenty की ब्रांडिंग, बाकी थोड़ी बहुत यहाँ पर आपको ब्लैक फिनिशिंग देखने को मिलती है। बाकी चीज़ें वगैरह लटकाने के लिए यहाँ पर आपको इसका हुक देखने को मिलता है। साइड में यहाँ पर हमारी की लगने वाली है, तो यहाँ से आप सीट एंड पेट्रोल लॉक खोल सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलता है, तो अपना स्मार्टफोन वगैरह दोस्तों यहाँ पर आप आराम से चार्ज कर सकते हैं, तो कोई भी यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। बाकी नीचे जो थोड़ा बहुत स्पेस देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आप अपना स्मार्टफोन वगैरह रख सकते हैं। बाकी नीचे के साइड की लुक की बात की जाए तो कुछ इस टाइप का इसका लुक है। तो यहाँ पर आपको फुल्ली हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलता है इसका। तो यहाँ पर आप आराम से बैठ सकते हैं, कोई भी यहाँ पर आपको तकलीफ नहीं होने वाली है। तो नीचे के साइड की बात की जाए तो यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है। बाकी सीट के नीचे की अगर हम बात करें तो कुछ इस टाइप का दोस्तों इसका लुक है। बाकी मैटिंग वगैरह देखने को मिलती है पैर रखने के लिए। साइड लुक की अगर हम बात करें तो कुछ इस टाइप का इसका लुक है। अभी हम बात करते हैं इस स्कूटर के नीचे के पोर्शन के बारे में। तो नीचे यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत ब्लैक फिनिशिंग देखने को मिलती है। बाकी साइड में यहाँ पर आपको पूरा व्हाइट कलर देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आपको इसका side stand cut off sensor देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट देखने को मिलते हैं। बाकी अभी हम बात करते हैं इसके सीट के बारे में। यहाँ पर हमें इसकी सात सौ पैंसठ एम एम की सीट हाइट देखने को मिलती है, जो कि इसकी कुशनिंग भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। साइड लुक की अगर हम बात करें तो साइड में यहाँ पर आपको जुपिटर 125 का लोगो देखने को मिलता है, जो कि इसके अंदर रेड एलिमेंट्स का यूज किया है। इसके साइड में फुल्ली क्रोम फिनिशिंग हमें देखने को मिलती है, जो कि देखने के लिए इसको बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देती है। इसके पीछे में जो है हमें कुछ इस टाइप के इसके ग्रैब हैंडल्स देखने को मिलते हैं। पीछे यहाँ पर हमें इसका रिफ्लेक्टर देखने को मिलता है।
बाकी कुछ इस टाइप का दोस्तों इसका लुक है। बाकी ओवरऑल ये है इसका साइड लुक। अभी हम बात करते हैं इसके रियर लुक के बारे में। तो रियर में यहाँ पर आपको टीवीएस का लोगो देखने को मिलता है। बाकी अभी हम बात करते हैं इसके टेल लाइट के बारे में। रियर में यहाँ पर आपको फुल्ली एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है, जो कि split type LED tail light है। बाकी यहाँ पर आपको उसी टाइप के हेलोजन इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं। नीचे के साइड की लुक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको इसका नंबर प्लेट रिफ्लेक्टर देखने को मिलता है। यहाँ पर हमारे लगने वाले high security number plate mudguard जो है कुछ इस टाइप का आपको इसका देखने को मिलता है, जो कि प्लास्टिक टाइप में इसका मडगार्ड है। अभी हम बात करते हैं इसके दूसरे साइड के लुक के बारे में। तो ओवरऑल इसके दूसरे साइड से लुक जो है ओवरऑल सेम ही है। बाकी ये रहा है इसका साइड लुक। तो ओवरऑल कुछ इस टाइप का इसका लुक है। बाकी यहाँ पर आपको उसी टाइप के पिलियन फुटरेस्ट एंड इसका साइड लुक। तो अभी हम बात करते हैं इसके नीचे के लुक के बारे में। तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का इसका मेटल बॉडी के साथ एग्जॉस्ट देखने को मिलता है। साइड में यहाँ पर आपको इसकी क्रोम प्लेट देखने को मिलती है। अभी हम बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। इंजन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 124.8 सीसी का air cooled four stroke single cylinder BS7 engine देखने को मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 8.04 पीएस की पावर और 10.5 एनएम तक का टॉर्क। बाकी इंजन का कुछ इस टाइप का इसका लुक है। यहाँ पर आप ऑयल वगैरह फिलअप कर सकते हैं। बाकी अभी हम बात करते हैं इसके दूसरे साइड के लुक की तरफ। तो इंजन के ऊपर यहाँ पर आपको टीवीएस का लोगो देखने को मिलता है और किक यहाँ पर आपको इसकी देखने को मिलती है। अभी हम बात करते हैं इसके रियर सस्पेंशन के बारे में। रियर में यहाँ पर आपको monotube inward gas filled shock spring and three adjustable suspension देखने को मिलते हैं, जो कि थ्री स्टेप एडजस्टेबल है। बाकी अभी हम बात करते हैं इसके ब्रेकिंग के बारे में। रियर में यहाँ पर आपको 130 mm का जो है ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है। टायर्स की बात की जाए तो यहाँ पर आपको उसी टाइप के 19 बाई 19 12 के ट्यूबलेस टायर देखने को मिलते हैं, जो कि 12 इंच अलॉय व्हील सेटअप के साथ आते हैं। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आपको पेट्रोल लॉक जो है कैसे ओपन करना है। यहाँ पर आपको सिंपल जो है की यहाँ पर आपको इंसर्ट करनी है। की जो है इसके अंदर इंसर्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इसको जो है पुश करके लेफ्ट हैंड साइड की तरफ की को जो है घुमा लेना है। तो वैसे ही यहाँ पर आपका फ्यूल लॉक जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर मैंने की जो है इंसर्ट कर ली है। पुश करके यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड की तरफ घुमा लेना है। तो वैसे ही यहाँ पर आपका फ्यूल लॉक जो है ओपन हो जाएगा। तो आपको सीट लॉक जो है खोलना होगा। तो उसी टाइप से यहाँ पर आपको की इंसर्ट करके पुश करके यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड की तरफ की को जो घुमा लेना है। तो वैसे ही यहाँ पर आपका सीट लॉक जो है ओपन हो जाएगा। इसके अंदर आपको अच्छा खासा 33 लीटर्स का लगेज स्पेस देखने को मिलता है। तो इसको एक बार मैं हटा के आपको दिखा देता हूँ। तो बहुत ही अच्छा खासा इसके अंदर आपको इसका लगेज स्पेस देखने को मिलता है। अभी हम बात करते हैं स्कूटर के माइलेज के बारे में। यहाँ पर आपको इसका 42 के एम तक का माइलेज देखने को मिलता है। Top Speed की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 95 के एम की Top Speed देखने को मिलती है। वेट की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 108 केजी तक का कर्व वेट देखने को मिलता है। 163 mm तक का इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। बाकी इस स्कूटर की एक Showroom और Onroad Price यहाँ पर आपको डिस्प्ले के ऊपर दिख रही होगी। तो अभी जो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो। सबसे पहले यहाँ पर आप इस स्कूटर का जो है इंजन का टॉप स्विच सेंसर देख लो। यहाँ पर आप देख लो, जैसे ही यहाँ पर मैं की को ऑन करूँगा, यहाँ पर मेरा स्टैंड जो है ऑन है। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों ये जो है आपको वार्निंग देगा।
जैसे ही यहाँ पर मैं इसको बंद कर देता हूँ, यहाँ पर ये जो है तुरंत बंद हो जाएगा। अभी आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो।